ये है टॉक्स न्यूज नेट्वर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा नमस्कार दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं कि राजगर ताना अधिकारी विश्मुद विश्मुद जी कि संदीत मौत से पहले उन्होंने अपने करीवी मित्र एड़ोकेट गौर्दन सिंग के साथ में वार्ट सब चैट की थी जिससे यह खुला सब पाया कि वो किसी गंदी कि राजनीती का शिकार थी कि आखिर क्या था पूरा मामला इस पर हम बात करने के लिए आज हमारे सब मौजूद हैं एड़ोकेट गौर्दन सिंग जी गौर्दन जी नमस्कार है कि हम जाना चाहते हैं कि सबसे पहले जब आपको विश्मुद जी की मोत का समाचार मिला तो आपका पहला रेक्षिन किया था अपने आपसे है किसी से भी सुनने के बाइस की लगा अपको क्या मैंस अड़ा मेरा यह था कि कि मैंने कोई अपराद कर दिह कि कि कैjest जब एक दीन पहले वो मुझे बता रहें कि मैं नौकरी चोड़ रहा हूं यह एक इतना इमांदार इतना बहाद़ूर इतना जाबाज इतना करतविनिस्ट इतना न्याइपरी विक्ती जब नोकरी छोड़ रहा था तो मुझे समझ जाना चाहिए था र्मुजे तुरंत यहां से में रवान आँकर उनके पास पहुंच जाना चाहिए था आज वो कोही नूर ही रहा हमारे पास होता मेरा जो पहला रियक्षन मेरे दिमाग में आया वह या कि मैंने अपरादी अपरादी मैं हूं मैंने अपराद कि आज इनकी मौत को इतनी सारी चीजें राजगर्ड में और मेरे चैट पर और अधर सारी चीजें आगई एविडेंस जिन से यह लगता है कि ऐसा बहाद्दूर व्यक्ति सुसाइड नहीं कर सकता पुलिस थाने में जहां उनका क्वाटर है वह थोड़ा किनारे पड़ता है राजगर्ड राजस्थान का सबसे वर्ष्ट थाना माना जाता है जहां पर मर्डर होना सामाने बात है विश्णुदत जी को धमकियां मिल रही थी दबाव था उन पर ये सारी बाते उन्होंने रोजनामचे में लिखी है उनका मुबाइल जो है उसमें क्या-क्या किसकी धमकियां आई है वह मुबाइल अभी पुलिस के पास है आरोप वहां की लोकल विधायक पर भी लग रहे हैं उन्होंने भी गंदी राजनीती के महर में फसाने की बात कही है तो आज की अवस्था में अत्वा राजस्थान सरकार के अधीन चलने वाली अनुसंदान में या जाँच में आप और हम इस नतीजे तक पहुंची ही नहीं सकते कि यह आत्मत्या या हत्या है क्योंकि जिस तरह के वहां हाला थे मैं वहां पर क्वाटर में जाकर आया और उनकी डैड़ बोडी जिस तरह से लटकी भी थी दस गंटे से उनकी डेट बॉड़ी जहां लटकी भी तो उसके जस्ट पास में कुर्सी पड़ी है हिली भी नहीं कुर्सी और पलंग से जस्ट चिपकेवे पैर उनके दिख रहे थे तो यह नहीं कहा जा सकता कि यह आत्मत्या ही है उन पर दबाव था प्रेशर था धमकियां थी सब एविडेंस है लेकिन यह सारा मामला इसलिए जाच यहां नहीं हो सकता राजस्थान में क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है और इस बात के साक्षे भी हैं कुछ चीज़ें आरी भी सा करने मुख्यमंत्री कारले में पदस्थापित एक आईएस अख़बार में भी छपा है वो बार बार एस पी चूरू और बीकानेर आईजी पर प्रेशर बना रहे थे कि वहाँ की विधायक जो शिकायत कर रही है उसके अनुसार करवाई करिये और इस बात के एविदेस भी वहाँ राजगड में सामने आए कि वहाँ के करतव्य निस्ट पुलिस अफ़शरों को विधायक के कहने पर चूरू की एस पी बीकानेर के आईजी ये बार बार विध जीटते हैं, जहां पर गुंडों की अपरादियों की फौज है, मर्डर होना सामने बात हैं, क्या आपको नहीं लगता कि पॉलिटीशन का उन अपरादियों से गट जोड नहीं होगा? किसी ने किसी एक परत्यासी से जरूर जुड़े वे होते हैं वहां के अपरादी, कहीं के भी अपरादी, खाकी और खादी का जो ये गट जोड सामने आया इस पूरे मामले में, इस गट जोड में अपरादी भी शामिल है, ऐसा मेरा मामले। क्या चीज हो सकती है कि इतना दबाव इतना भै कि विश्ण दर्जी ने तो आत्मते अगरी दूसरे दिन सारा थाना इस्ताना अंतन चाह रहा है उनके खौप से, ऐसा क्या खौप हो सकता है खिलाडी का जो आभी वरतवाना विधायक है। से ज़्यादा MLA है मामले। उनके पती भी MLA है, उनके देवर भी MLA है, उनके कारेकरता भी MLA है। और वो सारे लोग सभी सरकारी करमचारियों को जिस स्टाइल में दमकाते हैं, मेरे पास कुछ के आउडियो पड़े हैं, टेक्स्ट पड़े हैं, वाटसअप पड़े हैं, जिनों लोगों ने मुझे दिये, उससे लगता है कि राजगड की जो विधायक हैं, इसके अलावा एक चैट विष्णू जी का भी पड़ा है, जो विष्णू जी को बदनाम करने के लिए विधायका के बारे में जो बातने लिखी गई है विष्णू जी द्वारा, वह भी प्रमानित करती है कि निश्चित रूप से खादी का खाकी के बड़े अपसरों के साथ कुछने कुछ गठबंदन जरूर था, जिस कारण से परिनिती मिली, अन्य था देवता कहलाने वाला व्यक्ति, इतना जाबाज अपसर, सिंगंब के नाम से प्रचारी, उसके साथ ऐसी गठना गड़ जाए, यह संबव हो नहीं सकता, यह थे हमारे साथ हाई कोड के पड़े जुजारू और निर्भिक वकील गोर्दान जी, आपने हमें समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत दो, धन्यवाद, यह है टॉक्स न्यूज नेटवर्ट, और आप देख रहे पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा